असलावलिकूम डियो स्टुट्ट्स कैसे हो आप लोग मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक टाग होगे तो आज की सुडिय में चलना हम लोग फस्ट्रिय केमिस्ट्री चैप्टर नबर नाइन केमिकल कैनेटिक्स को जह है वह क्विकली रिवाइस करेंगे ठीके सो विद हैं ठीक है इसमें जो महaking पास रियेक्षण होते हैं इसमनी बेसे कली आवर रियेक्षिंग की बात कर देद रहेए कुछते हमार पासलो रियेक्षण होते हैं कुछ मोडरेइड हो एं, कुछ आस्री एक्शंव होते हैं एउप इसने टाइम बताया है क्रिवाइड्वां टै यह चैप्टर नभर थ्री में भी बात की थी कि ऐनों इक रियक्षिनस वहां फास्ट रियक्षिन्स होते हैं ठीक है या फिर आप लोगों से वह क्वेसंन भी कर सकते कि लाइक रियानिक रियक्षिनस का आप लोग टायम बताओ कि वो कितने टायम के अंदर study करते हैं इनकों लोग जाओ फ्लैश फोटल सेज और स्पेक्ट्रोग्राफिक मैथिट्स के थरोज है वो study करते हैं very slow reactions like resting of fire and blackening of the white heads formation of the water at the room temperature यह slow reactions की उसने examples दी है ठीक है तो यह भी आप लोगो जाओ पता होनी चाहिए उसके बात कहते हैं कि लाइक very slow reactions अचाहिए हो गया उसके बात कहते हैं किनेटिक्स इंवाल ते रियक्शन विद मोडुरेट स्पीट लाइक्शन एंड गाली रियक्शन और अच्छा किहते हैं कि हम लोग के रियक्शन को स्टेडी करते हैं यह हैं सकता है कि लाइक अंडर कैमिकल कैनेटिक्स हम लोग किस तरह की रियक्शन को स्टेडी करते हैं हम लोग जो मॉडुरेट टाइप आफ रियक्शन होते हैं ना उनको स्टेडी करते हैं ठीक है बहुत फास्ट को भी नहीं करते हैं और यह आप लोग लास्ट पॉइंट को जड़ा चेक करो कहते हैं कि किनेटिक्स इंवाल्फ रियक्शन विद मॉडरेट थी ठीक है यह बात हम लोग कर चुकिए है लेकिन अब यहां से आगे एक निया पॉइंट डू होता है कहते हैं कि अब में तबारस से आपको जो है वो इन पॉइंट में से कुछ फर्दर जो मतलब बिल्कुल में पॉइंट्स हैं जो कि आप लोग ने लाज़मी जहन में रखने हो बता देता हूं सबस्पहले आपनों को क्यमिकर कैनेटिक्स की डेफिनिशन का पता हो उसके बता आपको पता हो के फास्ट इक्षिन इरहां हो कोन से होते हैं तो चैनलिक इनकी स्पीड का बता हो स्पीड किया है त। हम लोग घख स्टिक को बता कि स्पीड श्क्राइब हो थें हैं यह पॉइंट्स भी हो गया उसके बाद आप लोगों को चाहिए वो जो वैरी स्लो रियक्शिंज हैं उनकी एक्जम्पल्स में यह पॉइंट नंबर फॉर में यह आपको पता हो ठीक है अब नेक्स है हमारे पास रेट अब रेट क्या होता है अब रेट बसिकेली मारपास चेज इन कॉंसेंट्रेशन ऑफ रेक्टेंस तो प्रडॉक्ट इन यूनुट टाइम तो से हम लोग जो है वो रेट कहते हैं Mathematically, हम लोग कह सकते है, rate is equal to concentration, sorry, change in concentration divided by change in time, या इसको हम लोग लिख सकते है, dx divided by dt, तो ठीक है, उसको हम लोग देखते है, unit of rate, अब rate का unit क्या है, mole per decimeter cube है, या mole per liter भी आप लोग इसको लिख सकते हो, ठीक है, ये तीन इसके units है, आप लोगोंने इनको भी जहन में रहते हैं, आप लोगों से question कर सकते हैं, rate का क्या unit है, वो तीनों options दे, कि option D में आप लोगों call of these भी दे सकते हैं, ठीक है, और इसकी definition भी पूछ सकते हैं, ठीक है, नेक्स है मारे पास specific rate constant, अब हम लोगोंने rate देख लिया, अब specific rate constant क्या है, कहते है, it is the rate of reaction, if the concentration of the reactant is unity, specific है, तो unity के लिए कि लिए हम लोगों देखने के लिए, तो मारे पास वो specific rate constant हो जाएगा, और इसका unit भी मारे पास है, वो mole per decimeter qb है, क्योंकि हम लोग देखो, unity के लि basically show करता है relationship between the rate and concentration, ठीक है, इनीचे उसने कुछ examples दी है, आप लोगों इनको देख लो, लेकिन ये important आप लोगों से पूछ सकता है, क्यों सा law, जो है, वो relation show करता है between rate and concentration, तो आपको पता हो, क्योंकि रेट ला, या rate equation law, या rate expression हमारे पास से है, वो show करता है relationship between the rate and concentration, ठीक है, ये 3-4 points आपको जो है, वो पता होने चाहिए, उसको ताम लोग देखना है कि कौन-कौन से factors जो है, वो जो affect करते है rate को, ठीक है, तो बहुत सारी factors है, total 5 factors है, बैलकि 5 नहीं, हाँ, 7 factors है, जो के rate of rejection को जो है, वो affect करते है, तो सबस्पहला factor मारे पास है, जी concentration का, concentration जयदा होग गजए, surface area भी depend करते हैं, जो मारे पास heterogeneous reactants होते हैं, तो जितना सदा मारे पास surface area जयदा होगे, तो heterogeneous reactions का rate उतना ही जयदा होगा, ठीक है, अब activation energy को देखते है, किसा एक्टारी के साथ मेरे पास rate का direct relation है, like activation energy जतना होगी, rate उतना जयदा होगा, अब बेसिकली, एक्टिव इनर्जी को Mits Signal के既mor से इडीडे कर रहे है अकिर you लाइकर राइक्षन करने के लिए उसे क्यानि इनर्जी चाहिए उसे हटिवेशन इनर्जी चाहिए और यह और मेर्फेडर अरशी होती है तो इसकी वह इसे में पास उनका different rate होता है ठीक है next catalyst है वो catalyst changes the rate of reaction ठीक है rate of reaction पर जाब catalyst भी डिबेंड करता है catalyst क्या करता है basically reaction को speed up कर देता है ठीक है तो हम लोग को उसी speed की बात करें रेट की बात करने time की बात करें लास्ट अब gaseous rate जो है वो इनका rate of reaction जो है वो ज्यादा होता है उसके बाद liquids का उसके बाद solids का तो यह trend भी आपको लोग को पता होना चाहिए तो यह कुछ factors थे जो के rate of reaction पर जाब डबेंड करते तो यह आप लोग को लाज़मी बता हूं जिए नेक्स्ट हमारे पास catalysis, catalysis कहते है changing the rate of reaction by mean of catalyst तो उसके हम लोग जाए वो catalysis कहते हैं ठीक है लाइक catalyst को add करने से जब हमारे पास rate of reaction जाए वो चेंज होता है तो उस process को हम लोग catalysis कहते हैं अब हमारे पास जो catalyst है catalyst है इसकी तीन टाइप्स होती है number one homogeneous catalysis अब homogeneous catalysis में हमारे पास जो है न ऐसे catalyst in which the reactants product and catalyst यह तीन हो मारे पास जो हो same physical state में हो तो हम लोग जो है वो homogeneous catalyst कहते हैं अब यह example given है देखो आप लोगों के पास reactants दोनों gaseous state में है और जो मारे पास product बन रहा है वो भी gaseous state में बन रहा है in the presence of catalyst NO2 और NO2 भी मारे पास जाए वो गैस ही है ठीक है so that's why हम लोग बोलेंगे कि यह reaction क्या है वो homogeneous catalyst है तो अब इसमें से mcq जो है वो किस तरह से आएंगे वो आपको definition भी दे सकते हैं लेकिन बहुत कम होता है कि definition आप लोगों से पूछ ले लेकिन इन most of the cases आप लोगों को जो है वो different options दी होते हैं और आपको कहते हैं कि आप लोग इसमें से जो है वो homogeneous catalyst catalyst जो है वो उसको टिक करो या hetero वाले को टिक करो ठीक है mostly homo और hetero को कई कहते हैं क्योंकि enzyme वाले तो हर बंदा जो है वो easily estimate कर सकता है enzyme वाला क्या बलकि यह भी easy है आप लोगोंने just states देखनी है अगर reactants product or catalyst की state of matter same होगा तो वो homogeneous catalysis होंगे अगर different होगा आगे जाकर देखते हैं अगर different होगा तो मर पास वो heterogeneous catalysis हो जाएगी heterogeneous catalysis की आप लोग example देख सकते हो देखो reactants जो हो दोनों gas में है product B gas में है लेकर in the presence of catalyst V2O5 जो कि soiled होता है ठीक है देखो V2O5 के साथ उसने S लिखा हुए न तो यह आप लोगों को अगर G लिखा हुआ तो वो gas होगा S लिखा हुआ तो solid होगा L लिखा हुआ तो liquid होगा मतलब यह तो simple होगा नेम से इंडिकेट कर रहा है नेक्स्ट है मार पास enzyme catalysis ऐसा reaction in which enzyme is used as a catalyst तो उसे हम लोग enzyme catalysis कहते हैं अब यह उसने different example दी है जिसमें हम लोग यह वो यूज कर रहा है एक enzyme which is zymos तो it is a enzyme catalysis तो यह भी आप लोगों ने जहां वो देखने अगर catalyst यह वो उसने enzyme यूज किया तो वो enzyme catalysis होगा अगे वो कहते है कि catalyst do not have any effect on the total thermodynamic or the enthalpy of the reaction कहते है कि catalyst जो है न thermodynamic और enthalpy of the reaction को जो है वो effect नहीं करता so for this reason a catalyst cannot bring about the reaction which is thermodynamically not favorable ठीक है ऐसा reaction thermodynamically favorable नहों तो catalyst भी जो है वो उसको जो है वो favor नहीं करता ठीक है उसमें मतलब changes नहीं लाता तो आप लोग को पता हो कि just catalyst reaction को speed up करता है वो thermodynamic और enthalpy of reaction को जो है वो effect नहीं करता है नेक्स नहीं हमारे पास collision theory आप collision theory देख लेते हैं इसमें कहता है कि it explains the rate of reaction ठीक है इसके कुछ postulates है तो वो देखते हैं कहते हैं कि अब मालीक्यूल आपस में कोलाइड होंगे तो reaction होगा अधरवाइस reaction ही नहीं होगा नेक्स पार में कहते हैं यह वो बात कहा रहा है कहता है कि असके प्रेपर ओर्येंटेशन या डिरेक्शन होनी चाहिए अगर प्रापर ओर्येंटेशन की डिरेक्शन नहीं होगी तो reaction फिर भी जो है वो नहीं होगा ठीक है तो यह कुछ पॉस्टुलेट्स ते कुलियन थियोरी के तीन पॉस्टुलेट्स से सिंपल है हो सकता है कि आप लोगों कुछ है वो नुमेरिकल बेस्ट एमसीकु नहीं आता लेकर यह रिलेशन आप लोगों से वो एमसीकु में पूछ सकते है ठीक है कहते है कि दो मालیकूल है वो कि तक्राओते है तो उनकी होन की ब्लाव हो जाती है यह पहला पॉस्टुलेट है जाते होता है यह पेनित्रेट हो जाते हैं यह तूसरा पॉस्टुलेट है थर्डॉड में पहले डिए अपर बेस्थी ऐस्ट इर्ट में यही बॉल है यह थीनों पॉस्टॉलेंट बी इंप्सिलेंट है जिसमें आपनुंहें आपनों को कुलियंट थी के बारे में बता हैं कि MCQ के options में हो सकता है कि आप लोगो चाहिए वो postulates दे दे किसी theory के और आप से बोले कि आप लोग बताओ कि कौन सा of postulate जो है वो it is not related to transition state theory or collision state तो इस तरह से आप लोगो को postulates दे सकता है लगग अगर postulate नहीं देता तो आप लोगो बास ये आगे एक और MCQ point है कहता है कि transition state is highly unstable state and it cannot be isolated ठीक है तो ये अक्सर MCQ होता है याप लोगो exercise का भी MCQ है कि मार पास transition states पे है वो ये कैसी state है तो ये highly unstable state है ठीक है तो ये आप को पता हो MCQ में यहाँ आता है उसके पाद हम लोग देख लेते हैं मार पास देखु दो तरह की reaction होता है ये एक एक और फर्म रियाक्षिन जो रहता है और एक एक और तर्मे रियाक्शन होता है अब एक्जो तर्म रियाक्षिन में मार पास है molecules differently behave करते हैं ठीक है उनकी activation energies जा है वो different होती है और मार पास एक्टिवेशन energy होती है सबसफ़ेले हम लोग देखने श्राउन में होते है है उसकी ट्राउंस थे बंत रेटेंट्स को सबसे जयाद होती उसके बाद रेक्टेंट्स की होती है, और सबसे कम बिद जबसे रिगक्र की होती है wr दोनों रियक्शन में आप लोग देख लोग कि सबसे ज़्यादा जाए अक्टिवेशन इनर्जी जाए वो ट्रांजिशन स्टेट की ही है लेकिन आगे रियक्टेंस और प्रॉलिक्स को उसने इंटर से वो गिया हुए तो आप लोग इनको किसी भी तरह बस अपने फिंगर ट क्यों बनता है यहां से और आप आप से जो है और आप से जो है और तीसरी चीज़ है कि अगर कोई और आफ रियक्शन है तो उसका यूनिट भी पूछ सकता है तो यह तीन तरह के क्वेस्टेंस यहां से बन सकते हैं तो देखते हैं और क्या होता है और क्या होता है और क्या ह भी ठीक है तो सम आफ कोफिशेंट्स आफ येक्टेंट्स तो आप सम आफ एक्पोनेंट्स आफ मारे पास क्या होता है वह अर्ड़ अब यहां पर उसमें जहां गजंपल दी हुई है ठीक है टू एफी सियल एंड प्लस सिक्सक्रेंट इसमें मालेकुलियर्टी जो है वो क्या होगी है कि अधिक्स को एड़ करते हैं न कोफिशेंट कौन से होता है यह बेसिस को इसमें इस ने तू जो है वह कोफिशन्ट है से तू प्लस सिक्स है इस इकूल टू एट थीच है अब उसने इस रिएक्शन का आडर भी बताया है कि देखो आडर में हम लोग क्या करते पहले उस equation का rate लिख लेते हैं अब rate लिखते हैं तो हमारे पास आप लोग देख सकते हो या फिर और असान तरीका बता दूँ देखो 2 और 6 है ना लोगे जो exponents किसे कहते हैं पावर को कहते हैं ठीक है तो आप लोग के पास पावर में चली जाएंगी और पावर को जब आप लोग एड़ करोगे तो आप लोग के पास order of reaction आजाएगा ठीक है अब आगे हम लोग जाकर देखते हैं first order second order third order zero order और fractional order यह क्या होते हैं सबस्पह चाहे हम लोग order find कर रहे हूं या molecularity find कर रहे हूं तो देखो इसका हम लोग ने rate लिख लिए पावर में one आ गया तो मारे पास order of reaction क्या हो गया one अब यहां पर जो है वो उसने unit बताया है first order of reaction का तो अभी आप लोग जितने भी order आगे हम लोग पढ़ेंगे first second third zero और fractional अभी आप लोग इनकी units को फिलाल चोड़ो units को मैं बिलकुल last पे आप लोग को एक formula बताऊंगा ठीक है shortcut formula है उसमें आप लोग उने just one two three put करना है तो आप लोग के पास first order of reaction second order of reaction third order of reaction और zero order of reaction का unit easily आता जाएगा रटे मारने की जूरूद बिलकुल भी नहीं है ठीक है अब हम लोग पहले इन orders को देख लेते हैं नेक्स्ट हमारे पास second order of reaction देखो इसमें 2HI gives us H2 plus I2, हम लोग हमेशा reactants को चेरते हैं, तो यहाँ पर देख लो, base में 2 है, rate लिखिंगे तो यह 2 जो है उसकी power बन जाएगी, तो order हमारे पास क्या हो जाएगा, 2, इसके भी unit को आप लोग ignore करो थोड़ दिर के लिए, next हम लोग जाते हैं, third order of reaction पर, अब third order of reaction में भी जो है, उसने एक example दी है, two FECL plus six KL, यह हम लोग already जो है वो, general जब हम लोग molecularity और order का देख रहे थे, तो उस वक हम लोग ने यह equation solve की, ठीक है, मैंने का कि आप लोग इसके लिए rate लिख लो, जब आप लोग rate लिखोगे, तो आप लोग जाएगा, bracket वाली चीजों को आप लोग एड करो, तो आप लोग पास order of reaction आजाएगा, चीक है, यह होगे, आप लोग पास third order of reaction, उसके बाद है, zero order of reaction, अब zero order of reaction में मार पास यह होता है, कि it does not depend upon the concentration of reactants, ठीक है, आप लोग उसे question कर सागता है, कि which order of reaction doesn't depend upon the concentration of reactants, तो zero order of reaction, वो concentration पर depend नहीं करता, अगर यह concentration पर depend नहीं करता, तो यह क्या करता है, देखो मार पास जितने भी photochemical reactions होते हैं, और enzyme catalyzed reactions होते हैं, तो वो हमेशा zero order of reaction शो करते हैं, ठीक है, तो आप लोग उने जाएगा, यहाँ पे किसी भी किसम की calculation नहीं करनी, जब भी आप लोग को statement या कोई enzyme का नाम लिखे हो, तो आप लोग फुरान आँखे बंद करके कहें, तो यह zero order of reaction है, ठीक है, तो यह enzyme catalyzed reactions में और जो sunlight में जो हमार पास reactions होते हैं, photochemical reactions, तो उनका order जो हो zero होता है, ठीक है, इसका बीजनोट हम लोग last में जाकर देखते हैं, कि वो कैसे find करना है, ने आप लोग one plus, तो यह देखो, rate आप लोग, आप लोग को rate लिखना आता हो, अगर आप लोग को rate लिखना नहीं आता, तो आप लोग यह order of reaction find नहीं कर सकते, ठीक है, कुछ orders तो easy होते है, like first or second, third भी कुछ हत तक easy है, ठीक है, वो आप लोग, मतलब, आप लोग अगर rate नहीं लिखना आता है, तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग 2 को common ले लोगे, and then bracket में जो चीज़े आएंगी, तो उनको आप लोग आड करोगे, तो आप लोग के पास order आ जाएगा, ठीक है, so fractional order जो है वो, यह बन गया, to 1.5, इसका भी unit आप लोग बस भी आ आ गया, देखते ह हैं अब, अब, unit देखने से पहले, एक और चीज़ है, जो के mcq point है, कहते है, the unit of zero order rate constant is same as that of rate of reaction, ठीक है, यह हमेशा mcq आता है, कि आप लोग बताओ, कि कौन से order of reaction का unit जो है, वो same होता है, as that of rate of reaction, तो rate of reaction का, और zero order of reaction का unit जो है, वो same होता है, क्या unit होता है, mol per decimeter cube per second, ठी ठीक है, तो यह मार पास unit से है, वो rate of reaction का भी unit है, और यह zero order of reaction का भी unit है, अब हम लोग देखते हैं, कि trick to find unit of k, ठीक है, यह different आप लोगो नहीं उपर reaction पढ़ें, first order, second order, third order, अब इनका आप लोग unit कैसे find करोगे, एक general equation है, देखो, mol per decimeter cube, उसकी power, ठीक है, mol per decimeter cube की whole power, 1-n, dot s की power minus 1, s की power minus 1, यह test day की हर reaction के साथ होगी, अब यह जो n है, ना, ठीक है, mol per decimeter cube की power, 1-n, अब यह जो n है, यह order of reaction को show कर रहें, अगर तो आप लोग को कहते हैं, कि आप लोग first order of reaction का, जो है, वो unit fight करोगे, तो आप लोग यहाँ पर 1 put करोगे, अगर second order of reaction का बोला जाए, तो आप लोग n की जगा 2 put करोगे, अगर third का बोला जाए, तो 3 put करोगे, अगर zero order of reaction का बोला जाए, तो आप लोग 0 put करोगे, इस n की जगा, ठीक है, और यह 1-n जो है, यह power में है, ठीक है, mol per decimeter cube की whole power, 1-n है, ठीक है, और अगर आप लोग को fractional order तो आप लोग 1 by 2 पूट करोगे इसको solve करोगे तो आप लोग के पास चाहिए वो unit आता जाएगा ठीक है उमीद है कि आप लोग ने काफी कुछ सीखा होगा यह था आप लोग के पास चैप्टर नबर 9 थैंक यू